सर अगला सवाल जो है वो काफ़ी नेशनल है। वो ये कह रहे हैं कि क्या मुझे डिप्लोमा इन cybersecurity इसलिए करना चाहिए क्योंकि ये सस्ता है, यानी मेरे ख्याल अफोर्डेबल है, या इसकी अपने आप में कोई खास वैल्यू है एज अ करियर, सेल्फ की वैल्यू है, या सिर्फ फाइनेंस ही डिसीजन लें, सस्ता इसलिए पहले कर लें।
देखें ये लड़का जो अभी आया है,
और इस पर 30% डिस्काउंट है और ये और भी सस्ता हो गया है, तो 52,000 में आप इसको अफोर्ड कर सकते हैं।
देखें the reason के यहाँ लोग जो है ना बहुत ज़्यादा रोते हैं पाकिस्तान में, इंडिया में, बांग्लादेश में रोते हैं कि भाई हम अफोर्ड नहीं कर सकते, अफोर्ड नहीं कर सकते। वो चाय वाले के होटल पर रोजाना बैठ के चाय पिएगा और साल के अगर पूरा अगर हिसाब किताब करेगा तो वो बहुत ज़्यादा पैसा खर्च कर चुका होगा, ठीक है ना। जो बाहर लोग रहते हैं वो रोज़ाना बाहर से स्टारबक्स से कॉफ़ी पिएगा, क्रॉसां खाएगा, रोज़ाना $10 खर्च कर रहा होगा, पूरे साल में देखेगा तो $3,600 खर्च कर चुका होगा, $700, राइट। लेकिन वो इसकी केयर नहीं करेगा। तो रोज़ाना $10 की कॉफ़ी पी रहा है या सैंडविच खा रहा है, रोज़ाना $10 खर्च कर रहा है। ऐसे लोग भी हैं पाकिस्तान में। इसी तरह वो रोज़ाना 1,000 रुपये इधर उधर उल्टे सीधे कामों में लगा रहा होगा। तो फिर बोलेगा कि यार चाय पी रहा है या कॉफ़ी पी रहा है या सिगरेट पी रहा है, जो भी है, राइट। प्रॉब्लम ये है कि ना इन लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए, बोलने के लिए कि यार आ जाओ बैठ के देखो कि दुनिया में किसी को ना फिल्म दिखाने बोलो, फिल्म चलने देखने चलते सब आ जाएंगे, ठीक है ना। तुम किसी को बोलो यार कि जो ना बिरयानी खाने चलते हैं, सब चले जाएंगे, पैसे लगाएंगे बिरयानी खा लेंगे, ठीक है ना। तुम किसी को बोलो यार कि टिक्के खाने चलते हैं, सब चले जाएंगे। तुम किसी को बोलो यार क्रिकेट मैच देखने चलते हैं, तो बोलेगा सब यार तुम अब पहले ही पहुंच गए, तुम देर से आए हो, ठीक है ना, सही है। तो किसी को बोलो स्टेज शो देखने जा रहे हैं, सब पहुंच जाएंगे, ठीक है ना वहाँ पर। और जो नहीं पहुंचेगा उसको बोलेंगे यार, उसको मजाक उड़ाएंगे, अब तो गए नहीं यार वहाँ पर, ठीक है। तो प्रॉब्लम है कि अगर कोई गलत काम करना हो या कोई फालतू काम करना हो जिसमें टाइम जाए, वो सबसे पहले लोग पहुँच जाते हैं। किसी को पढ़ाई को बोलना हो कोई भी नहीं आता, नमाज को बोलो सब छुप जाएंगे। तो मैंने कि मैं ऑफिस में आया अंडर इंटर होता हूँ, सारी सफ़े बिछ जाती हैं, ठीक है, सब सफ़े हर ऑफिस के कमरे में सफ़े बिछी होती हैं, ठीक है ना। उसी के ऊपर लड़के जूते उतार के साइड पे अंदर आके काम करते हैं। अजीब एक अलग माहौल है। जब मैं ऑफिस आता हूँ सब नमाज़ पढ़ना शुरू कर देते हैं, तो दूसरे लड़के मजाक से बोलते हैं यार जब हम तुम्हें बोलने आते हैं तुम कहते हो मैं पलीत हूँ, ठीक है ना, आज वुज़ू नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, और जब फैसल भाई इंटर हो गए सब नमाज के लिए खड़े हो जाते हो, क्या बात है, सब मेरे पीछे नमाज के लिए खड़े हो जाते हैं। <laughs> तो मसला ये है कि ना लोगों को अच्छे काम की तरफ तरगीब देना के दो ही रास्ते हैं, या तो उनको कोई फाइनेंशियल इंसेंटिव दिया जाए कि यार देखो आ जाओ बैठ के पढ़ लो, ठीक है ना, और इसमें तुम्हें फ़ायदा है, या फिर उनको जो है ना डराया जाए। अब डराने वाला काम तो मैं कर नहीं सकता, ठीक है ना, वो मेरा जोर आप लोगों पे नहीं है, मेरे अपने घर वालों के ऊपर है, ठीक है। तो लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि इंसान जो है ना कोई ना कोई इंसेंटिव दे। तो ये इंसेंटिव जो हमने दिया है, इसमें हर कोर्स को पढ़ाने में एक पोर्शन हमारा होता है और एक ट्रेनर का होता है। तो जब हम डिस्काउंट लगाते हैं तो हमारा पोर्शन ख़त्म हो जाता है बिल्कुल, और ट्रेनर को हम फिर भी दे देते हैं, बोलते हैं जाओ यार तुम्हें ट्रेनर को मिल जाएगा, क्योंकि ट्रेनर को खुश करना ज़रूरी है, नहीं करेंगे वो ट्रेनर छोड़ के चला जाएगा, ठीक है ना। और या अगर वो काम का ट्रेनर है तो हम उसको कभी जाने नहीं देते। ऐसी ट्रेनर हम बोलते हैं ठीक है जाओ भाई, फारिग हो जाओ, निकलो यहाँ से, ठीक है ना। वो हमें अब मुझे शुरू शुरू में जब मैंने काम किया, बड़े लोग आए यहाँ पर, अब मुझे पता चल गया कि कौन काम का है काम का नहीं है, क्योंकि मैं हर किसी को एवेल्युएट करता हूँ। तो ये सब तुम्हारे अपने ऊपर है कि तुम्हें क्या करना है। अभी तुम्हारे पास ना डिस्काउंट भी चल रहा है DCCS का। DCCS course बहुत काम का है। अगर मुझसे कोई पूछे फाउंडेशन क्या है, मैं बोलूँगा DCCS, ठीक है ना। जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह कमी बेशी माफ़ फरमाए, नमाज दीन का सतून है, तौहीद उसका सर है, ठीक है ना। तो जो सतून क्या है, DCCS है। सर क्या है, डेवऑप्स सिसऑप्स है। और जो उसकी इंतहा है ईमान की, ठीक है ना, वो फरमाया शहादा है, ठीक है ना। तो अल्लाह कबीर माफ़ फरमाए, सही तरह मुझे अभी वो पूरी हदीस याद नहीं आ रही, मैं आपको उसका मुख्तसर वो बता रहा हूँ। तो AI ops top पर है, मिडिल में क्या है डेवऑप्स सिसऑप्स, उसके नीचे क्या है DCCS। DCCS से बेस बना के तुम्हें जाना है। इसलिए मैं सबको बोलता हूँ कि DCCS बहुत काम का कोर्स है। ये जो शुरू में लड़का आया DCCS पढ़ने से जॉब हो गई, वो जो वहाँ से न्यूजीलैंड चला गया DCCS पढ़ने से जॉब हुई, निकल गए। इंसान के पास जो चीज़ होती है ना, वो उससे लड़ के काम कर सकता है। मेरा बेटा जो है ना मुझसे कह रहा था कि यार बाबा आप जो है ना 2500 की गन लें, $2500 की गन लें, $3000 की गन लें। मैंने बोला यार देखो, ज़रूर तुमने एक गिराना है बड़ा सा मूस या बाइसन, बहुत बड़ा जानवर होता है, ठीक है ना, गाय से भी बड़ा होता है, ठीक है, बहुत बड़ा, सही है। हम उसका शिकार करने के लिए जाते हैं। मैंने बोला यार तुम्हें बाइसन को गिराना है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि बाइसन क्या चीज़ है, ठीक है ना। तो वज़न भी इसका ठीक ठाक ज़्यादा होता है, ठीक है ना, अगर मैं आपको दिखाऊँ। मैंने इसको बोला यार देखो हमारा काम क्या है, बाइसन को गिराना है, ठीक है ना। अब गिराने के लिए मुझे कोई बहुत बड़ा वो नहीं चाहिए मेरे बेटे, मुझे ना एक ऐसा हथियार चाहिए कि जो हम उसको गिरा के वो काम कर सकें, ठीक है। ये होता है बाइसन, ठीक है ना, बहुत मजबूत बड़ा जानवर है। इसका वेट अगर आप देखें, ठीक है, तो यानी कि 460 से 900 किलो के दरमियान होता है अडल्ट मेल, ठीक है ना, यानी कि बहुत बड़े बड़े होते हैं, मतलब it's huge, ठीक है ना, बहुत बड़े बड़े हैं, यानी 1200-1200 किलो तक जाते हैं जो बड़े वाले होते हैं, ठीक है ना। तो ये इसका हम शिकार करने के लिए जाते हैं, ठीक है। तो it's a huge, ये बहुत बड़ा है जानवर है, ठीक है। मेरा नहीं ख्याल है कि इतनी बड़ी कोई पाकिस्तान में गायें वगैरह होती हैं। ये नेचुरल होता है, पाकिस्तान में तो उल्टी सीधी खुराक खिला के उसको बड़ा कर देते हैं, पाकिस्तान, पंजाब में, इधर सब जगह, इंडिया में, लेकिन ये एक्चुअल बड़ा जानवर है, ठीक है ना। सो 1500-1500, 2-2 हज़ार किलो के जानवर हैं ये, ठीक है। तो इसका शिकार करने जाते हैं, गोली मारते हैं, जागते हैं, काटते हैं। मैंने कहा उसके लिए मुझे गोली मारनी है खाली, मुझे एक अच्छी कैलिबर की गन चाहिए, मुझे कोई फैंसी गन नहीं चाहिए। तो मैंने इसको बोला कि ये पेंसिल है ना बेटा, ये पेंसिल एक अच्छा हथियार बन सकता है अल्लाह के लिए और अल्लाह के ख़िलाफ़ बन सकता है। अगर इसमें अच्छा लिखोगे, कलम अच्छा इस्तेमाल करोगे, बहुत मकबूल हो जाओगे, काम हो जाएगा। और अगर ऐसे ही इस्तेमाल करोगे तो वो, लेकिन ज़रूरी नहीं कि तुम बहुत महंगी पेंसिल लो, ये सिर्फ एक पेंसिल है। अब तुम एक महंगी पेंसिल ले आओ, $50 की, $100 की तुम्हें मिल जाएगी, ये तुम्हें 50 पैसे की भी पेंसिल मिलेगी, ठीक है ना। लेकिन पेंसिल पेंसिल है। सो वेपन वेपन होता है। मैंने कहा उससे तुम्हें सिर्फ कैलिबर देखना है कि क्या कैलिबर है काम। तो DCCS एक बहुत ज़बरदस्त हथियार है, जिसने इसको सही इस्तेमाल किया वो 3-3 लाख की जॉब से बैठे हैं, ठीक है ना। जिसको इस्तेमाल नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, वो ऐसे ही लेके घूम रहा है, ठीक है ना। ये भी है। जिसको सही काम करना है, देखो वो कहाँ से कहाँ चला गया, लेकिन वो उसने बात पे अमल किया ना, सुना, अमल किया, सब कुछ किया। तो जो अमल करता है वो कहाँ से कहाँ चले जाते हैं, ठीक है ना। लेकिन जो अमल नहीं करता वो जहाँ बैठा होता है उधर ही बैठा होता है। That is the thing.